नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक और न्यू इम्पोर्टेंट वीडियो के अंदर। तो आज जो है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपके custom hiring centre, threshing floor एवं स्मॉल गोदाम, लेज़र लैंड लेवलर, रोटावेटर है, रो कल्टीवेटर, अन्य कृषि यंत्रों पर जो है आपके टोकन बुकिंग होने वाले हैं। कल से तीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से को बारह बजे से आपकी बुकिंग प्रारंभ होने वाली है। तो मैंने इसके ऊपर पहले भी एक वीडियो बनाया था, तो उसमें क्या था कि बहुत सारे कन्फ्यूज़न रह गए थे कि लॉटरी सिस्टम क्या होता है, किस तरह से बुकिंग होंगी, किस पोर्टल पर बुकिंग होंगी और लॉटरी सिस्टम किस तरह से होगा, लखनऊ से होगा या फिर ज़िले से होगा, किस तरह से सारी प्रक्रिया रहने वाली है या कुल मिला के हमारा नंबर इस वर्ष किस तरह से, किस प्रक्रिया के अनुसार जो है हमारा नंबर आने वाला है, पहले आओ पहले पाओ सिस्टम रहने वाला है या फिर लॉटरी सिस्टम रहने वाला है। तो सारी प्रक्रिया आज आज इस वीडियो के अंदर आपको बता देंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन कॉल कर लेना, और आप हमारा WhatsApp group ज्वाइन करना चाहते हैं और ये न्यूज़पेपर की कटिंग लेना चाहते हैं तो ये न्यूज़पेपर की कटिंग आपको हमारे WhatsApp group पर देखने को मिल जाएगी। आप हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका एक डाउट क्लियर कर देते हैं। बहुत किसान भाई किस डाउट में है कि पहले आओ पहले पाओ होगा, मतलब कि जिसका नंबर पहले है उसका आवेदन पहले स्वीकार करा जाएगा, मतलब कि उसको पहले लाभ दिया जाएगा, जितने लक्ष्य के अंदर रहेंगे उसको लाभ दिया जाएगा। तो ऐसा अब सिस्टम ख़त्म कर दिया गया है, अब आपका लॉटरी सिस्टम के माध्यम से होगा। तो लॉटरी सिस्टम क्या होता है, तो लॉटरी सिस्टम के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। लॉटरी सिस्टम जो होगा वो आपका जिला कृषि मतलब अधिकारी जो होते हैं उसकी अध्यक्षता में आपका पोर्टल पर, ठीक है, मतलब एक पोर्टल तैयार किया जाएगा, एक सॉफ्टवेयर तैयार की जाएगी, उस पर जो है आपका कृषि विभाग द्वारा लखनऊ द्वारा एक लॉटरी की आपको डेट दी जाएगी कि इस दिन आपकी लॉटरी जो है ओपन हो रही है, ठीक है। और जिस दिन आपकी लॉटरी ओपन होगी उसी दिन आपको नाम पता चलेगा कि किस किस का नाम जो है लॉटरी में आया है। लिस्ट आपको पोर्टल पर शो कराई जाएगी, ठीक है, कि किस किस का लिस्ट में नाम आया है, उसी उसी को जो है लाभ दिया जाएगा। बाकी जो रहेंगे जिन्होंने बाकी टोकन करे हैं वो सब कैंसिल कर दिए जाएंगे और उनके जो है धनराशि उनके बैंक अकाउंट में वापस कर दी जाएगी। तो कुछ इस तरह से लॉटरी प्रक्रिया होने वाली है। और मैं आपको बता देता हूँ ये ज़िले स्तर पर होगा या फिर लखनऊ से होगा। तो ये जो है आपका ज़िले स्तर पर लॉटरी करी जाएगी, लेकिन पोर्टल जो कनेक्ट रहेगा वो आपका लखनऊ से रहेगा, मतलब कि ज़िले स्तर के हाथ में कुछ भी नहीं रहेगा। पोर्टल पर ई लॉटरी होगी, जो भी सॉफ्टवेयर बना हुआ रहेगा या सॉफ्टवेयर कनेक्ट रहेगा वो सारा लखनऊ से रहेगा, ठीक है। तो इसमें कोई भी मतलब आप जो भी है, जो भी गड़बड़ी होनी है, कुछ भी होना है ज़िले स्तर से जो किसान भाई ये समझ रहे हैं कि जिले स्तर वाले अपने ही आदमियों का करेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी अगर गड़बड़ी होनी होगी तो लखनऊ से होगी और कहीं से कुछ नहीं होने वाला और कहीं भी कुछ गड़बड़ी नहीं होने वाली है। बाकी लॉटरी सिस्टम के बारे में बता दिया, आपका ई लॉटरी होने वाला। जिन किसान भाइयों को कुछ भी यंत्र चाहिए वो पहले बुकिंग करेंगे, उसके बाद आपकी तीस से लेके चौदह तारीख तक बुकिंग होगी अनलिमिटेड, ठीक है। इसमें कोई भी लिमिट नहीं रहेगी कि आपकी सौ परसेंट होगी, दो सौ परसेंट होगी, मतलब कि आपकी दस ही टोकन बुकिंग होंगे या बीस ही टोकन बुकिंग होंगे। यहाँ पर आपकी अनलिमिटेड टोकन बुकिंग होने वाले हैं और यहाँ पर जो है आपके उसके बाद उसमें से लॉटरी की जाएगी, मतलब कि किस किस को देना है। जैसे कि मान लो आपने दस का लक्ष्य है, ठीक है, दस के लक्ष्य में आपने डेढ़ सौ बुकिंग हुई तो उसमें जो है जो एक सौ पचासवां नंबर है उसको भी दिया जा सकता है, एक सौ अड़तालीसवें को भी दिया जा सकता है, निन्यानवे वाले को भी दिया जा सकता है, मतलब किसी को भी लॉटरी में किसी को भी उठा के आगे से पीछे तक कहीं से भी जो है आपका नाम चुना जा सकता है। तो ये प्रक्रिया जो है आपकी होने वाली है। बाकी जो किसान भाई ये सोच रहे हैं कि पहले बुकिंग करेंगे तो पहले मिलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ इस प्रक्रिया के अनुसार जो है होने वाला है। आपकी पहले आओ पहले पाओ सिस्टम ख़त्म कर दिया है और ई लॉटरी के माध्यम से अब देने वाला है। और ई लॉटरी सिस्टम मैंने आपको बता दिया क्या होता है। बाकी आपकी बात कर लेते हैं यहाँ पर पोर्टल, किस पोर्टल पर बुकिंग होने वाली है, तो आपका जो है यूपी एग्रीकल्चर डॉट कॉम, ठीक है, ऑफिशियल पोर्टल जो आपका है उसी पर बुकिंग होने वाली है। यहाँ पर आपको जो है अनुदान पर कृषि यंत्र, कृषि ड्रोन, सोलर पंप हेतु बुकिंग करें एवं टोकन जनरेट करें, आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। इस लिंक पर ही यहाँ पर एक समाम, ठीक है, यहाँ पर एक दस हज़ार से अधिक समाम के यंत्र हेतु इस तरह से बुकिंग करें हेतु क्लिक करें। यहाँ पर इस तरह से कुछ पोर्टल यहाँ पर एक ऐड करा जाएगा, उस पर क्लिक करके और आपको मोबाइल नंबर फिल करना है और सेम जिस तरह से बुकिंग होती है उसी तरह से बुकिंग जो है होने वाली है और आपकी जो है अनलिमिटेड बुकिंग होने वाली है। आप जो है तीस तारीख से लेके चौदह तारीख तक जो है अनलिमिटेड बुकिंग यहाँ पर कर पाओगे। यहाँ पर कोई भी आपके ऊपर बाउंडेशन नहीं होगी कि आपको मतलब आप तीन ही टोकन निकाल सकते हो, चार ही टोकन निकाल सकते हो, जितने चाहे आप उतने टोकन निकाल सकते हो। बस आपको धनराशि जो है ऑनलाइन ही जमा करनी होगी हाथों हाथ टोकन निकालते समय। और उसके बाद आपकी ई लॉटरी होगी। ई लॉटरी में अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको उसके जिस दिन आपका ई लॉटरी में नाम आएगा उसी दिन से आपको तीस दिन के अंदर अंदर कृषि यंत्र खरीद कर कृषि विभाग के पोर्टल पर यहाँ इसी पोर्टल पर आपको जो है बिल अपलोड कर देने हैं तीस दिन के अंदर अंदर। तो कुछ ये प्रक्रिया आपकी रहने वाली है। बहुत किसान भाई इस कन्फ्यूज़न में है, कुछ किसान भाइयों से लक्ष्य चेक भी नहीं होता, तो मैं आपको किसान भाइयों को बता देना चाहूँगा लक्ष्य आपको किस तरह से चेक करना है, हमारे ज़िले में कितना लक्ष्य है। तो यहाँ पर जो है आपको नीचे आना है, यंत्र खेत तालाब पर अनुदान हेतु टोकन निकालें। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको आना है योजना यंत्रवार टोकन रिपोर्ट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपको वित्तीय वर्ष सेलेक्ट करना है तेईस चौबीस। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपको ये ऑप्शन मिलेगा कि कोई सी भी जोन सी योजना में आपको बुकिंग करनी है, उसी योजना में जो है अपना देख सकते हैं। जैसे कि हम समय वाली योजना में देखना चाहते हैं कस्टम हायरिंग का लक्ष्य, तो यहाँ पर इस वाली योजना पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कोई सी भी डिस्ट्रिक्ट का जो है हम चयन कर लेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि आप नीचे सबसे देख सकते हैं कस्टम हायरिंग सेंटर ग्रामीण उद्यमी, ठीक है, अट्ठारह का लक्ष्य है। तो इस तरह से आप कुछ अपने यहाँ का लक्ष्य चेक कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रक्रिया के अनुसार जो है इस बार अनुदान दिया जाएगा। होप आज की जानकारी आपको बढ़िया लगी हो, बढ़िया लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।